नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. किस तरीके से डर्टी पॉलिटिक्स देश को नुकसान पहुंचाता है, इसको हम rg kar medical college में जो घटना घटा है वहां से देख के हम समझ सकते हैं, जहां पे वो सभी पॉलिटिकल पार्टीज प्रोटेस्ट कर रहे हैं जिनके संबंध रूलिंग गवर्नमेंट के साथ अच्छे नहीं हैं। वहीं पे कुछ वैसे पॉलिटिकल पार्टीज जिनके संबंध रूलिंग गवर्नमेंट के साथ अच्छे हैं वो लोग प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं। जो समझने वाली बात है वो ये है आपके हमारे लिए कि जो घटना घटा वो दोबारा इन फ्यूचर में ना घटे, या किस तरीके से अगर ऐसा घटना घटता है तो हम कोई एक ऐसा टाइमलाइन फिक्स करें कि उस टाइमलाइन के बीच में पूरा जो इन्वेस्टिगेशन है वो ख़त्म हो जाए और जो कल्प्रिट है उसे सख्त से सख्त सजा दिया जाए। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि जो घटना कोलकाता में घटा ये काफ़ी अपने आप में निंदनीय है और उसके बाद वेस्टर्न मीडियाज़, यूएस की मीडिया, इन सभी देशों के जो मीडिया होते हैं इनको यही सब मोमेंट का इंतज़ार होता है जहां पे ये किसी भी तरीके से साबित करें कि Bharat is not safe for women. और जहां तक बात किया जाए हमारे रूलिंग गवर्नमेंट का बिहेवियर का, तो उनका भी बिहेवियर देख के कुछ समझ में नहीं आया। जहां पे एक मोमेंट तो ऐसा आया था जहां पे mamata banerjee प्रोटेस्ट कर रही थी, तो कहने का ये मतलब है कि स्टेट आपका है, मुख्यमंत्री आप है, तो आप किसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और जहां तक बात किया जाए इस घटना के बारे में, तो ये कहते हुए काफ़ी शर्म महसूस हो रहा कि 9 अगस्त के बाद कम से कम ऐसे 5 घटनाएं घटी है और इन और ये जो 5 घटनाएं घटी है या उससे भी ज़्यादा जो घटनाएं घटी है ये उन सब स्टेट्स में भी घटी है जिस स्टेट के पॉलिटिकल पार्टीज आज कोलकाता में प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि वो अपने गिरेबान में नहीं झांक रहे हैं और वो उस स्टेट में जाके प्रोटेस्ट कर रहे हैं जिस स्टेट के रूलिंग गवर्नमेंट के साथ उनके संबंध अच्छे नहीं हैं। और उसके बाद बात किया जाए तो कम से कम 2 घटना के बारे में आपको और हमें पता होना चाहिए। एक तो एक ऐसी घटना है जहां पे एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है छात्र समाज। इसके बारे में ये कहा जाता है कि कोलकाता इंसिडेंट होने के बाद, यानी कि जो rg kar medical college में जो घटना घटा था उसके बाद इस छात्र समाज संगठन का फॉर्मेशन होता है। और जो प्राइम ऑब्जेक्टिव है इस छात्र समाज का वो ये है कि Nabanna, Nabanna एक नाम है जहाँ पे एक, जो सरकारी सेक्रेटेरिएट है कोलकाता में, जहाँ से स्टेट गवर्नमेंट फंक्शन करते हैं, उस जगह का नाम है Nabanna. ये वहाँ पे जाकर प्रोटेस्ट करते हैं और इनका जो प्राइम डिमांड है वो ये है कि mamata banerjee रिज़ाइन करें। अब व्यक्तिगत तौर पे मैं ये बात नहीं कह सकता हूँ या मैं इतना क्वालिफाइड नहीं हूँ ये कहने के लिए कि इस घटना के बाद mamata banerjee को resignation देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, लेकिन जिस तरीके से इस छात्र समाज का फॉर्मेशन होता है और ये बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट करते हैं, अगर आप तीन चार आर्टिकल्स ही पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस छात्र समाज को बहुत ही अच्छे तरीके से एक पॉलिटिकल बैकिंग मिला हुआ है और ये जो छात्र समाज है ये मुद्दे के ऊपर बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि इनका जो मकसद है वो भी एग्जैक्टली वही है कि किसी भी तरीके से जो रूलिंग गवर्नमेंट है उसको डिफेम किया जाए, प्रोटेस्ट किया जाए, पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान किया जाए और किसी भी तरीके से एक कंप्लीट तरीके से जो केओस है उसको क्रिएट किया जाए। जहां तक बात किया जाए इस छात्र समाज के बारे में, तो बीते अगर आप साल 2024 के बारे में ही बात करेंगे तो बहुत सारे ऐसे मल्टीपल क्वेश्चन पेपर स्कैम हुए, या जिस तरीके से नीट स्कैम हुआ या क्वेश्चन पेपर एग्ज़ाम के पहले ही आउट हो गया था, उन सभी टाइम पीरियड में ऐसे जो ऑर्गेनाइजेशंस थे वो खामोश बैठे हुए थे। तो ये भी बताता है कि अगर ये किसी भी तरीके से छात्र समाज हैं या किसी भी तरीके से ये स्टूडेंट का कंसर्न को एड्रेस करते हैं, तो ये भी जानना हमारे लिए ज़रूरी होता है कि ये उन सब मोमेंट में प्रोटेस्ट क्यों नहीं कर रहे थे और ये एग्जैक्टली उसी मोमेंट पर प्रोटेस्ट कैसे कर रहे हैं जो इतना अपने आप में पॉलिटिकली चार्ज्ड मोमेंट है, जिसके बारे में ना कि सिर्फ भारत में बात किया जा रहा, जिस घटना के बारे में, इसके बारे में ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में बात किया जा रहा। और जो एज पर इंडियन एक्सप्रेस है ये बताया जा रहा कि इस जो छात्र समाज है या जो ऑर्गेनाइजेशन है इसको स्ट्रॉन्ग बैकिंग मिली है आरएसएस और बीजेपी के द्वारा। एग्जैक्टली मैं बता दूं कि ये द इंडियन एक्सप्रेस का इंफॉर्मेशन है। जिस तरीके से छात्र समाज का ये डिमांड है कि वो West Bengal का जो सेक्रेटेरिएट है उस तरफ जाएंगे और वहाँ पे प्रोटेस्ट करेंगे, ये कुछ वैसा ही मोमेंट आपको याद आता होगा जो मोमेंट अभी हम लोगों ने बांग्लादेश में देखा था, जहाँ पे प्रोटेस्ट शुरू होता है किसी और कारण से और उसके बाद वो कम्प्लीटली एक पॉलिटिकल मूवमेंट बन जाता है और उसके बाद जो स्टूडेंट्स वगैरह होते हैं वो उसी तरफ जाते हैं जिस तरफ शेख हसीना का जो ऑफिशियल रेसिडेंस था वहाँ पे। तो कहने का मतलब है कि इनका जो बिहेवियर है उसको देख के ऐसा कब महसूस होता है कि ये लोग एक छात्र समाज है या किसी भी तरीके से जो स्टूडेंट है उसको लेके कंसर्न है। और इसी आर्टिकल को अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको कुछ नाम मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पे एक नाम है शुभांकर हल्दर के बारे में, जो कि एक स्कूल टीचर है और जिनके बारे में ये कहा जाता है कि ये आरएसएस से अफिलिएटेड है या किसी भी तरीके से उनसे कनेक्टेड है। अगर इस इंफॉर्मेशन में 50% भी रियलिटी है तो कोई भी ये कह सकता है कि ये जो मूवमेंट हो रहा है या जिस तरीके से प्रोटेस्ट किया जा रहा स्पेसिफिकली छात्र समाज के द्वारा, ये कहीं से भी कोई ये नहीं माने है कि ये एक अब पॉलिटिकल मूवमेंट या ये अब पॉलिटिकल एक कोई ऑर्गेनाइजेशन है। और साथ में अगर बात किया जाए तो कोई भी घटना अगर केरल में हो या West Bengal में हो या कहीं पे भी हो, वो घटना उतना ही बुरा होता है और हर एक एक घटना में जो इंडिया है उसका इमेज ख़राब होता है, चाहे उस घटना को एक प्रॉपर मीडिया अटेंशन मिले चाहे ना मिले। ये हमारे सामने अपडेटेड आर्टिकल है 15 अगस्त का, जहां पे मुजफ्फरपुर बिहार में एक दलित फैमिली के साथ इतना ब्रूटल अत्याचार होता है जिसको कि अगर आप पढ़ेंगे तो उस पढ़ा हुआ न्यूज़ को नैरेट करने में भी आपको काफ़ी तकलीफ होगा। हालांकि जो इन्फॉर्मेशन अब तक आ रहा उसके हिसाब से बिहार पुलिस ने एक ठीक ठाक सा काम किया और जो भी इसके पीछे जिनका इन्वॉल्वमेंट था उसको अरेस्ट किया। लेकिन एक चीज़ आप समझिए कि आप किसी फैमिली के ऊपर आप अटैक करते हैं और उसके पूरे फैमिली को आप कैप्चर कर लेते हैं और, और उसके फैमिली के जो वुमेन होते हैं उनके साथ आप रेप करते हैं और उनको आप मार देते हैं। और अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो लोग भी इसके पीछे इन्वॉल्व थे वो लोग अ काइंड ऑफ बाहुबली थे। तो ये जो लोकल जो पुलिस होते हैं उनका ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि जो भी लोकेलिटी में एक बाहुबली समझते हैं उनके ऊपर चेक रखा जाए और ये देखा जाए कि उनका जो सो कॉल्ड जो उनका कॉन्फिडेंस है वो कहीं एक लिमिट के पार ना हो जाए। जब उनका ये कॉन्फिडेंस एक लिमिट के पार हो जाता है तो वो एक क्राइम में कन्वर्ट हो जाता है। तो हमारे सामने दो तीन अगर आप आर्टिकल्स को पढ़ना शुरू करेंगे तभी आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से एक मुद्दा को उठाया जा रहा और दूसरे मुद्दा को नहीं उठाया जा रहा। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो उसी वक्त एक और घटना हमारे सामने आता है जहां पे आगरा में पढ़ रही एक 20 साल की महिला के साथ 10 अगस्त को रेप किया जाता है और जब वो पुलिस स्टेशन जाती है तो उनके जो कंसर्न होते हैं उसको नहीं सुने जाते हैं। एज अ रिजल्ट ये होता है कि उस महिला को पब्लिकली अपनी बात को मनवाने के लिए अपने कपड़े को उतारना पड़ता है पब्लिकली, ताकि अटेंशन को गेन किया जाए और उस अटेंशन को गेन करने के बाद उस महिला को ये उम्मीद है कि उसके बाद कार्रवाई होगा। आप इस मोमेंट को समझिए और देखिए कि ये अपने आप में कितना शर्मसार करने वाली बात है। और ये जो घटना है वो आगरा का है, यानी कि यूपी का है। यूपी कौन से पॉलिटिकल पार्टी इसको रूल करती है कहने की ज़रूरत नहीं है। और ये महिला जिस लड़के के बारे में कहती है वो लड़का एमटेक कर रहा है आईआईटी जम्मू से, और इस महिला का ये उस लड़के के ऊपर आरोप है कि 10 अगस्त को इनके साथ एक चलती हुई गाड़ी में इनके साथ दुष्कर्म किया गया और उसके बाद जब ये पुलिस के पास जाती है तो पुलिस का ऐसा कोई भी रवैया नहीं होता है कि वो इनके केस को एड्रेस करें। और उसके बाद जब ये मामला बढ़ जाता है तब जाके यूपी पुलिस कहीं हरकत में आते हैं, तब जाके उनको लगता है कि ये जो महिला कह रही थी वो सही कह रही थी और उसके बाद जाके उनके कंसर्न को एड्रेस किया जाता है। तो अगर ये सब न्यूज़ अगर वेस्टर्न मीडियाज छापेंगे तो उससे हमारा ग्लोबल इमेज क्या बनेगा? वो यही बनेगा कि भारत किसी भी तरीके से एक सेफ देश नहीं है औरतों के लिए, और साथ में जिस तरीके से हमारा जो रवैया है वो भी काफ़ी लचर है। और जो हम प्रोटेस्ट करते हैं वो प्रोटेस्ट भी इसीलिए करते हैं ताकि हम देखें कि कौन से पॉलिटिकल पार्टीज़ को हम सपोर्ट करते हैं या वोट करते हैं, तो हमें उनके खिलाफ प्रोटेस्ट नहीं करना है। हमें सिर्फ उन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज़ के खिलाफ प्रोटेस्ट करना है जिनके या जिनको हम किसी भी तरीके से वोट नहीं करते हैं। ये एग्जैक्टली बहुत ही एक सिक मेंटालिटी है जो कि कहने की ज़रूरत नहीं है कि देश को और भी पीछे पहुंचाएगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.